नमस्कार दोस्तों, इमभूपी चेनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे पीपल वरिक्ष के बारे में। प्राचिन काल से हमारे बुज़ुरों ने पीपल वरिक्ष को बहुत महत्व दिया है। पीपल को लगाना एक बहुत ही नेक कारे मने जाता है। और कुछ लोग पीपल की पूझा करते हैं और पीपल को काटने की मनाई है। उनका मुखलक्षे है एक हम जाज़्यादा पीपल के पेड़ लगाएं। आज के युवा इसके बारे में बहुत कम जानते हैं। कुछ लोग उसे अंध्रिश्वास, कुछ दक्यान में बाते करते हैं लेकिन हम वैज्ञानिक दस्टिशे देखें अब देश देश की अनेक वैज्ञानिकों ने ये साबित कर दिया है कि पीपल का अवरिक्ष इकलोता ऐसा अवरिक्ष है जो दिन और रात चोविश गंडे ओक्सिजन देता है और कार्बन डा एक्साइट ग्रेंड करता है यानि कि ये ओक्सिजन पैदा करने की कुछ प्रकृती दवारा दी गई एक मसीन है जो ने हमार से लाइट लेती है ने से पोलुशन होता है ने में कोई लागत लगती है दोस्तों पीपल का एक विशाल विरिक्स हजारों आदमें के लिए दिन रात औक्सिजन तियार करता है यदि आज हम देखें औक्सिजन पैदा करने के जो प्लांट है उनमें क्रोडर रुपया खर्चाता है वो इलेक्टिस्टी लेते हैं और साथ साथ जो पोलुशन कारण डैक्स है उनसे पैदा होती है वो भी यहीं पे इसी वातावन में गूल मिल जाते है तो दोस्तों यदि हम द्यान से देखें तो कुदर्दवारा दिया हुआ है हमारे लिए विशेश उपार है जो हमें प्र कुरोना की दूसरी लहर के अंदर हमने देखा कि जितने बड़े बड़े सहर थे दिल्ली हो ममवयो वहांपे लोगों को ओक्षजन के लिए कटिनाई पैदा है ओक्षजन की कमी के कान अनेग लोगों ने दम तोड़ दिया उसका मुख कान क्या था जो बड़े सहर वावरिक की अतनत कमी है और वहां जो बायू है उसके अंदर उक्षिजन की अतनत कमी है और जो हम सांस लेते हैं हमारी स्रीर को उसके पूरी उक्षिजन नहीं मिलबाती है जिसे हमारी इम्नुटी कमजोर हो जाती है